My sincere greetings to one and all. I am Deepmala Sharma, lecturer in English with Department of School Education, Haryana. Today we'll discuss a very interesting and important topic from our reading skills. Reading comprehension of unseen passages. और जैसा कि आप बोर्ड पर देख सकते हैं, Reading Skills आपके एग्जाम के सेक्शन ए में आपसे पूछी जाती हैं। और जहां तक इस क्वेश्चन की बात है, reading comprehension based on unseen passages, ये जो टॉपिक है ये मैं अपने स्कूल के स्टूडेंट्स को बता दूं कि ये स्कूल लेवल की सभी क्लासेस में, फिर कॉलेज लेवल की सभी क्लासेस में और यहाँ तक कि ऑलमोस्ट सभी competitive exams में पूछा जाता है। तो आप देख सकते हैं कि ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आप इस टॉपिक को ही समझ लीजिए, reading comprehension of unseen passages का मतलब क्या है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पहले इसे समझिए। रीडिंग का मतलब पढ़ना, कॉम्प्रिहेंशन का मतलब समझना, यानी पढ़ना और फिर उसे समझना। किसे? अनसीन पैसेज को। अनसीन का मतलब बिना देखा हुआ, जो आपने कभी भी नहीं देखा, जो आपने कभी भी नहीं पढ़ा। पैसेज, पैसेज का मतलब कोई भी टेक्स्ट हो सकता है, वो प्रोज का टेक्स्ट, टेक्स्ट हो सकता है या फिर पोएट्री का टेक्स्ट हो सकता है। वैसे most of the time exam में प्रोज के टेक्स्ट ही पूछे जाते हैं, यानी कि कोई भी एक पैराग्राफ या कोई भी दो या तीन पैराग्राफ्स आपसे एग्जाम में क्वेश्चन में पूछ लिए जाते हैं। आपको उन्हें पढ़ना होता है, उसे समझना होता है और फिर उस पर बेस्ड क्वेश्चन के आंसर्स आपको उसी पैसेज में से ढूंढकर लिखने होते हैं। तो बेसिकली आपको reading comprehension of unseen passages में ये करना होता है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे किस तरह से रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पर बेस्ड अनसीन passages को हम सॉल्व करें, उसकी क्या-क्या tips हो सकती हैं, क्या-क्या tricks हो सकती हैं, ऐसी कौन सी strategies हो सकती हैं जो हम उन पर अप्लाई कर सकते हैं सॉल्व करने के लिए, वो सब डिटेल में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये जो मेरी strategies होंगी जो मैं आपसे शेयर करूंगी, ये किसी भी एग्जाम सिचुएशन में आप अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। और एक और बात मैं आपको इसमें बता दूं कि वीडियो के एंड में मैं आपको प्रोवाइड करूंगी प्रीवियस ईयर के बोर्ड एग्जाम में, यानी कि 10th और 12th क्लासेस में Haryana बोर्ड में जो अनसीन पैसेज पर बेस्ड क्वेश्चंस आए थे सॉल्व करने के लिए, strategies को समझकर हम उन्हीं strategies को उन passages पर अप्लाई करेंगे और फिर उन्हें समझेंगे और भी अच्छे से और सॉल्व करेंगे प्रीवियस ईयर के बोर्ड एग्जाम के उन क्वेश्चंस को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का reading comprehension of unseen passages.
तो जैसा कि मैंने आपको बताया, reading comprehension of unseen passages में बेसिकली एक पैसेज आपको एग्जाम में गिवन होता है, आपको उस पैसेज को पढ़ना है, समझना है और फिर उस पर पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर उसी पैसेज में से ढूंढकर पेपर में लिखकर आने हैं। तो ये करना है आपने reading comprehension of unseen passage में। कैसे करेंगे समझिए। सबसे पहली बात, पैसेज आपके सामने है। वो पैसेज जैसा कि मैंने आपको बताया कोई एक पैराग्राफ या दो या तीन पैराग्राफ्स भी हो सकते हैं। आपको सबसे फर्स्ट स्टेप जो अप्लाई करना है हमारी स्ट्रैटेजी में वो ये है कि आप उस पैसेज को जल्दी से रीड कर लीजिए। रीड द पैसेज क्विकली। अब क्विकली कैसे पढ़ेंगे, जल्दी से कैसे पढ़ेंगे, उसके लिए ये टिप है कि आप पढ़ना शुरू कीजिए पैसेज को, पहली दो तीन लाइनें पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद कुछ लाइनें स्किप कर दीजिए, फिर कुछ और लाइंस पढ़ लीजिए, फिर नेक्स्ट पैराग्राफ के इसी तरह से दो तीन लाइनें पढ़ लीजिए। और इस तरह से जब आप क्विकली उस पैसेज को अपनी आँखों के सामने से निकाल दोगे तो आपको बेसिकली क्या होगा कि एक जजमेंट हो जाएगा, एक आइडिया लग जाएगा कि पैसेज जो है वो किस बारे में है। आपको मेन आइडिया निकालना है पैसेज का, उसको जल्दी से एक बार पढ़ के सिर्फ मेन आइडिया ही निकालना है। अभी हमने पैसेज पर टाइम नहीं लगाना। जैसा कि मैंने आपको बताया कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पर बेस्ड क्वेश्चंस आपके competitive exams में भी पूछे जाते हैं, तो वहाँ पर भी और इवन हमारे स्कूल या कॉलेज लेवल के एग्जाम्स में भी हमें टाइम मैनेजमेंट का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। रीडिंग सेक्शन में जितना कम टाइम हम लगाएँगे, उस स्ट्रैटेजी को अप्लाई करते हुए मैं आपको ये tips और tricks बता रही हूँ। तो जल्दी से आपने क्विकली पैसेज को पढ़ा और एक मेन आइडिया ले लिया कि पैसेज दरअसल किस बारे में है। हो सकता है वो पैसेज किसी प्रॉब्लम पर हो, किसी इशू पर हो, जैसे मान लीजिए एनवायरमेंटल प्रॉब्लम, या जैसा हम आजकल देख रहे हैं, जैसा माहौल है कोरोना वायरस के कारण से कोविड नाइनटीन के जो भी इफेक्ट्स हैं उस पर, या फिर जो है वो पैसेज जो है किसी चीज के इंपॉर्टेंस पर बेस्ड हो सकता है। सपोज कीजिए वो हो सकता है इंपॉर्टेंस ऑफ ऑनलाइन एजुकेशन पर, या इंपॉर्टेंस ऑफ योगा पर, इंपॉर्टेंस ऑफ हेल्थ पर, राइट, इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन पर, किसी भी टॉपिक पर, या फिर वो पैसेज किसी भी पर्सनालिटी पर बेस्ड हो सकता है, फेमस पर्सनालिटी पर बेस्ड हो सकता है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस पर, महात्मा गांधी पर, या इसी तरह से किसी भी पर्सनालिटी पर। तो आपको केवल एक मेन आइडिया लग गया कि ठीक है जी, हमारा पैसेज जो है ये इस बारे में है। अब हम आते हैं सेकेंड स्टेप पर। सेकेंड स्टेप हमारा जो है इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है ये। इसमें आपने बहुत ही ध्यान से वेरी केयरफुली रीड करना है क्वेश्चंस को, और क्वेश्चंस को रीड करके आपने ये आइडिया लेना है, ये समझना है कि दरअसल क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन है वो क्या पूछी गई है, क्या पूछा गया है क्वेश्चंस में। तो क्वेश्चंस को बहुत ही ध्यान से पढ़िए और ये समझने की कोशिश कीजिए कि उनमें क्या पूछा गया है। जब आपको ये पता चल जाएगा कि क्या इंफॉर्मेशन क्वेश्चंस में मांगी गई है, तो आपको बहुत ही इजी हो जाएगा उस इंफॉर्मेशन को कहाँ से ढूंढना, पैसेज में से ढूंढना, राइट? तो आपको फर्स्ट स्टेप समझ में आया, take a quick reading of the passage and get to the main idea. Okay, second is you have to read the questions very carefully so that you know that what is being asked in the questions. Now come to third step. Third step में आपको बेसिकली अब फिर से अपने पैसेज पर आ जाना है और पैसेज को अब आपने बहुत ही केयरफुली, बहुत ही ध्यान से पढ़ना है, राइट? और क्वेश्चंस को पढ़ते समय आपने ये ध्यान कर लिया था कि क्या इंफॉर्मेशन पूछी गई है। वो जो इंफॉर्मेशन पूछी गई है वो दरअसल है आपके कीवर्ड्स। क्या है? कीवर्ड्स मींस मेन जो पॉइंट्स पूछे गए हैं, मेन जो इंफॉर्मेशन पूछी गई है वो कीवर्ड्स होंगे। वो कीवर्ड्स एज इट इज आपको कहां पर मिलने वाले हैं? जी हाँ, आपके पैसेज में। और कहां? क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस हैं जो आप, आपने अभी भी पढ़े हैं सेकंड स्टेप में, उनके आंसर्स कहां से ढूंढने हमने, कहां पर गिवन है हमें? पैसेज में गिवन है। तो वो जो कीवर्ड्स हैं, अब हम उन कीवर्ड्स को लोकेट करेंगे अपने पैसेज में। पैसेज को बहुत ही ध्यान से पढ़ते हुए हमें ये काम करना है। तो आई थिंक आपको थर्ड स्टेप अब समझ में आ रहा है कि माइंड में इस समय हमारे चल रहे हैं हमारे क्वेश्चंस, उनके कीवर्ड्स, और उन कीवर्ड्स को हम लोकेट कर रहे हैं पैसेज को डीपली पढ़ते हुए, पैसेज को केयरफुली पढ़ते हुए। पैसेज में बीच-बीच में आप उन कीवर्ड्स को पढ़ते रहिए, ओके, और ढूंढते रहिए। आप देखिए, पढ़ते समय पैसेज को और ढूंढते समय उन कीवर्ड्स को आप चाहो तो स्लाइटली, बिल्कुल हल्का सा मार्क कर लीजिए उन कीवर्ड्स को, क्योंकि बेसिकली यही जो कीवर्ड्स हैं, यही इन्हीं से रिलेटेड जो पूरा सेंटेंस है, यही आपका आंसर होने वाला है जो आपने पेपर में उन क्वेश्चंस का आंसर लिखना है वो। तो ये आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहेगा कि आप अगर उन कीवर्ड्स को अपने पैसेज में साथ के साथ हल्का हल्का सा मार्क करते रहो, बिल्कुल जरा जरा सा, ओके, क्योंकि वैसे तो ये आई थिंक प्रोहिबिटेड होता है कि आपको क्वेश्चन पेपर में कोई भी मार्क नहीं लगाना होता, आप नंबरिंग मत डालिए, जस्ट जरा सा बस बिल्कुल इस तरह से हिंट कर लीजिए कि भी हाँ जी ये कीवर्ड, या आप ध्यान कर लीजिए कि हाँ जी इसी में मेरा आंसर है। अब इसके बाद देखिए आपका काम ऑलमोस्ट हो चुका है। अब यहाँ पर कुछ टिप्स मैं आपको देना चाहूंगी। फर्स्ट टिप इज कि आप जिस समय, अ, क्वेश्चन के आंसर लोकेट कर रहे होंगे पैसेज में, अ, उस समय आप एक बार ध्यान कीजिएगा कि लगभग ऐसा होता है कि जो क्वेश्चन के आंसर्स हैं वो आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में मिलते हैं। अब ये जो वर्ड है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, इसका क्या मतलब है? क्रोनोलॉजिकल का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए जिस सीक्वेंस में हमें क्वेश्चंस पूछे हुए हैं पैसेज में से, ठीक उसी सीक्वेंस में हमें कई बार क्वेश्चन के आंसर्स मिल जाते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ही आसान हो जाता है ढूंढना कि फर्स्ट क्वेश्चन जो है उसका आंसर हमें पहले मिल जाएगा फर्स्ट पैराग्राफ में, मे बी फर्स्ट पैराग्राफ की मे बी पहली दूसरी लाइन में, ओके, तीसरी चौथी लाइन में, इस तरह से फिर सेकंड का आंसर मिल जाएगा। फिर नेक्स्ट जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ सभी क्वेश्चन के आंसर्स हमें इसी सीक्वेंस में पैसेज में वन बाय वन मिलते जाएँगे। लेकिन ऐसा जैसे बहुत बार होता है और एक आध बार ऐसा हो भी सकता है कि किसी क्वेश्चन का आंसर आपको पहले ही मिल जाए और वो क्वेश्चन आपसे बाद में पूछा हुआ हो। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि क्वेश्चन जो हैं वो किस किस टाइप के पूछे जाते हैं। तो आप ये देखिए, पहले जो क्वेश्चंस हैं, जो एक जो टाइप है क्वेश्चंस का, वो तो ये है कि कंटेंट बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कंटेंट बेस्ड क्वेश्चंस का मतलब कि उसमें आपको आंसर लिखना होता है क्वेश्चन का, और वो आंसर आपका वन वर्ड या वन सेंटेंस में हो सकता है। जैसा पूछा गया है, जो पूछा गया है, आपको कीवर्ड उठाना है और वो एक वर्ड हो सकता है या मान लीजिए पूरा सेंटेंस हो सकता है, वो ऐसा का ऐसा आपने पैसेज में से उठा के लिख देना है। बस आप थोड़ा सा ग्रामर का ध्यान रखिएगा, सब्जेक्ट वगैरह का ध्यान रखिएगा, ओके, चेंज करते समय। अच्छा, अब इसके अलावा जो सेकंड टाइप के क्वेश्चंस हैं वो हो सकता है कि टाइटल पर बेस्ड क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएँ। अब टाइटल पर बेस्ड क्वेश्चंस कैसे होगा? आपसे पूछा जा सकता है कि गिव और provide a suitable title to the passage, क्योंकि पैसेज में केवल आपको पैराग्राफ्स दिए हुए हैं, ओके, उसके ऊपर कोई भी हेडिंग हो सकता है कि ना हो, और वो हेडिंग जो होती है, वो टॉपिक जो होता है, वो टाइटल जो होता है, शीर्षक जो होता है, ओके, वो शीर्षक हो सकता है कि आपको बताना हो, वो टाइटल आपको बताना हो। तो टाइटल आप कैसे बताओगे? आप याद कीजिए स्ट्रैटेजी का जो फर्स्ट स्टेप मैंने आपको बताया था कि you have to get to the main idea, okay, तो वो मेन आइडिया जो है, मेन थीम जो है, वही दरअसल कि जिसके बारे में आपका पैसेज है, वही दरअसल आपका टाइटल है। अब टाइटल लिखेंगे कैसे? टाइटल जो है दरअसल वो आपका काफी ब्रीफ होना चाहिए, ओके, छोटा टाइटल होना चाहिए। अ, मैं ये कहूँगी कि एक वर्ड का टाइटल भी ठीक है, दो वर्ड्स का टाइटल भी ठीक है, तीन से चार वर्ड्स का टाइटल भी आपका हो सकता है। बस इससे ज्यादा आप बड़ा उसे मत कीजिए, keep it brief, okay, title. और टू द पॉइंट जो मेन आइडिया है वही आपका टाइटल होगा। एक और हिंट भी इसमें कई बार मैं अपने स्टूडेंट्स को देती हूँ कि आप देखिएगा कि जो वर्ड बार-बार पैसेज में रिपीट हो रहा है, आपका टाइटल लगभग उसी से मिलता-जुलता होता है। तो आपके लिए ये एक नंबर स्कोर करना बहुत ही आसान हो जाएगा। अब इसके अलावा जो क्वेश्चंस आपके इसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वाले टॉपिक में पूछे जाते हैं वो होते हैं वोकैबुलरी बेस्ड, जैसे synonyms, antonyms, means similar words या ऑपोजिट वर्ड्स फाइंड आउट करना। अब ये सिनोनिम यानी सिमिलर वर्ड कैसे फाइंड आउट करने आते हैं? ये आपको क्वेश्चन में गिवन होता है कि एक वर्ड है कोई, ठीक है, वो पैसेज में है, लेकिन उसका मीनिंग आपको क्वेश्चन में पूछा जाता है कि जी ये मीनिंग है उस वर्ड का, आपको वो वर्ड फाइंड आउट करना है पैसेज में से। या आपको दे रखा होता है कि ये वर्ड का ऑपोजिट है, एंटोनिम है, और आपको वर्ड लोकेट करना है, फाइंड आउट करना है पैसेज में से। तो आप कैसे करोगे? तो देखिए इसके लिए ये तरीका होता है कि आप ध्यान कीजिए कि वो जो मीनिंग आप पढ़ रहे हो या वो जो ऑपोजिट वर्ड आप पढ़ रहे हो क्वेश्चन में, उससे रिलेटेड कंटेंट, कॉन्टेक्स्ट आपने पैसेज में कहाँ पढ़ा है, ओके?
और फिर उससे रिलेटेड, अ, वो जो, अ, कंटेंट है या मान लीजिए वो जो कॉन्टेक्स्ट है आप उसे समझिए और जो वर्ड आपको उस मीनिंग से या उस एंटोनिम से ऑपोजिट वर्ड से सूटेबल लगे आप उस वर्ड को वहाँ पर लिख सकते हो। क्योंकि आपको पता है कि वर्ड्स जो है उनका इंडिविजुअली कोई मीनिंग नहीं होता, उनका हमेशा हम कॉन्टेक्स्ट में ही कोई मीनिंग देखते हैं, राइट। तो यहाँ पर हमें कॉन्टेक्स्ट समझना है कि किस कॉन्टेक्स्ट में बात चल रही है, तो उसी के हिसाब से आपने सिनोनिम या एंटोनिम अपना वर्ड प्रोवाइड करना है, पैसेज में से ढूंढकर ही इसको लिखना है। अब इस तरह से हम समझें तो एक और लास्ट बात मैं आपको, अ, इस डिस्कशन में बताना चाहूँगी कि आप इंग्लिश को इंग्लिश की तरह से ही लेना, आप, अ, इसे हिंदी में कन्वर्ट करने की कोशिश मत करना। मीन्स जो कुछ पैसेज में लिखा है, जो कुछ आपको कंटेंट दिया हुआ है जिसमें से आपने अपने आंसर्स फाइंड आउट करने हैं, वो आपके लिए सब कुछ है। That is all in all for you, okay. इसके अलावा आपने अपनी ओर से कुछ भी उसमें एडिशन करके या अलग से कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको किसी चीज के बारे में पता है तो उसे लिखने की कोई भी जरूरत नहीं है। हाँ, ग्रामर के ज्यादा मार्क्स इसमें नहीं कटते, या जैसे मान लीजिए आपका कोई सेंटेंस का स्ट्रक्चर अगर गलत हो जाए तो इतना ध्यान नहीं दिया जाता, लेकिन फिर भी आपको ये कोशिश करनी है कि ग्रामर पॉइंट ऑफ व्यू से आपके सेंटेंस के सिंटेक्स के हिसाब से, स्ट्रक्चर के हिसाब से आपने कोई भी मिस्टेक नहीं करनी, ओके। थोड़ा लीनिएंट मार्किंग करते हैं एग्जामिनर्स, लेकिन फिर भी अपनी ओर से कोई भी गलती नहीं छोड़नी, क्योंकि ये आपके, अ, पूरे एग्जाम का फर्स्ट क्वेश्चन होता है। तो I hope कि ये सभी tips, tricks और स्ट्रैटेजीज आपको हेल्प करेंगी स्मार्टली और इजीली रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। और अब हम चलते हैं एक बार अपनी स्लाइड्स पर। मैं आपके लिए लेकर आई हूँ दो, अ, अ, जैसे, अ, क्वेश्चन पेपर्स हैं, एक तो 10th क्लास का और एक 12th क्लास का, जो इसी ईयर मार्च 2020 में Haryana बोर्ड में पूछे गए थे। हम इन स्ट्रैटेजीज को उन पेपर्स पर अप्लाई करेंगे और फिर उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। So let's come to the slides. सभी tips, tricks और स्ट्रैटेजीज को समझने के बाद अब आपकी स्क्रीन पर है प्रीवियस ईयर के बोर्ड क्वेश्चन पेपर्स। देखिए, सबसे पहले class 10th का क्वेश्चन पेपर मैंने यहाँ पर लिया है। Class 10th मार्च 2020 में ये Haryana बोर्ड में पूछा हुआ क्वेश्चन था, सेट ए, ओके, यहाँ पर मैंने उठाया है। और ये है आपका सेक्शन ए Reading Skills का first question, reading comprehension of unseen passage, जिससे रिलेटेड स्ट्रैटेजीज, tips और tricks सभी हमने अभी डिस्कस किए हैं, ओके। तो पहला स्टेप अगर आप याद करें तो आपको ध्यान आ जाएगा कि मैंने आपसे कहा था कि एक बार पैसेज को आपने जल्दी से रीड कर लेना है, ओके। अब जल्दी से रीड कैसे करना है वो मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ। अब यहाँ हम अप्लाई करेंगे उन सभी स्ट्रैटेजीज को जो जस्ट हमने अभी समझी हैं। तो सबसे पहले आप देखिए फर्स्ट सेंटेंस पढ़िए। Guru Gobind Singh was The last of ten Sikh gurus was a great son of India. यानी कि पैसेज हमें समझ में आ रहा है ये पढ़ते ही कि गुरु गोबिंद सिंह के बारे में है। Guru Gobind Singh, the last of ten Sikh gurus, was a great son of India. He led India to sublime heights of glory. He brought about moral resurgence and created order out of disorderly social condition. और इस तरह से जब आप इस पैसेज को पूरा देख लेंगे, अपनी आंखों के सामने से निकाल लेंगे एक बार पूरे पैसेज को, तो आपको समझ में आएगा कि पूरा का पूरा पैसेज ही जो है वो गुरु गोबिंद सिंह के बारे में है, राइट। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट का भी हमें ध्यान रखना है, तो अब ये एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट स्टेप है हमारा। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि now you have to read the questions carefully and try to find out what are they asking, what information is sought in the questions. तो जल्दी से क्वेश्चंस को देखिए। पांच क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे गए हैं, राइट, और हर एक क्वेश्चन यहाँ पर एक नंबर का है, तो one multiplied by five is equal to five marks का आपका ये रहेगा। Now first question, who was Guru Gobind Singh? Easy question है, आप माइंड में ध्यान रख सकते हैं। What are the rare contribution of Guru Gobind Singh to India? अब यहाँ पर कीवर्ड देखिए क्या है। कीवर्ड है यहाँ पर रेयर कंट्रीब्यूशन पूछा है कि भी रेयर कंट्रीब्यूशन जो था गुरु गोबिंद सिंह का इंडिया के लिए वो क्या था। थर्ड क्वेश्चन पढ़ लीजिए। Why does the author call him a multifaceted personality? अब यहाँ पर जो कीवर्ड रहेगा हमारा वो क्या रहेगा? मल्टीफेसेटेड पर्सनालिटी। आई थिंक आपको समझ में आ रहे हैं कि कीवर्ड्स हमने कैसे लोकेट करने हैं या माइंड में हमने कैसे रखने हैं। अगर मान लीजिए आप माइंड में रख रहे हो तो आप बस इतने सी बात ध्यान रखोगे कि who was Guru Gobind Singh, rare contribution क्या है उनका, या उनको मल्टीफेसेटेड पर्सनालिटी क्यों कहा है। और आप चाहो तो बिल्कुल स्लाइटली पेंसिल से इनको मार्क भी कर सकते हो कीवर्ड्स को, ताकि जब आप पैसेज में इनके आंसर्स लोकेट करोगे तो आपको ईजी हो जाएगा। अब फोर्थ क्वेश्चन देख लीजिए। Why has he been called a practical socialist? Keyword क्या बना? जी हाँ, आप सही समझ गए, प्रैक्टिकल सोशलिस्ट। फिर फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, What qualities of Guru Gobind Singh inspired the most downtrodden people to look forward to an optimistic future? तो यहाँ पर कीवर्ड्स हो गए हमारे कि मोस्ट डाउनट्रोडन पीपल को इंस्पायर करने वाली कौन सी क्वालिटीज हैं गुरु गोबिंद सिंह में, जो कि लोग देखते हैं, जो कि उनका ऑप्टिमिस्टिक फ्यूचर उन्होंने बनाया, डाउनट्रोडन पीपल का ऑप्टिमिस्टिक फ्यूचर बनाया। तो ये सब कीवर्ड्स हैं, आप देखिए, मैं एक बार फिर से आपको बता देती हूँ। Who was Guru Gobind Singh? Simple straight forward question है। रेयर कंट्रीब्यूशन, मल्टीफेसेटेड पर्सनैलिटी और प्रैक्टिकल सोशलिस्ट, और लास्ट में मोस्ट डाउनट्रोडन पीपल के लिए ऐसी आ, कौन से उन्होंने काम किए थे, ओके, ऐसी कौन सी क्वालिटीज थी गुरु गोबिंद सिंह में कि उन्होंने इंश्योर किया ऑप्टिमिस्टिक फ्यूचर उनके लिए। ओके, अब इन कीवर्ड्स को ध्यान में रखते हुए हम सॉल्व करेंगे हमारा पैसेज। ये मैंने आपको इजी करने के लिए क्वेश्चंस और जो आंसर है पैसेज, आंसर्स जिस पैसेज में है वो यहाँ पर साथ साथ दे दिए हैं। तो आप फिर से पैसेज पर जाएंगे। ओके, क्वेश्चंस को पढ़ने के बाद और फिर try to find out these answers. Third जो हमारा स्टेप था वो क्या था कि now you have to read the passage carefully. आपको मैंने ये बताया था कि आपको जो क्वेश्चंस हैं वो हो सकता है कि एक सीक्वेंस में मिल जाएंगे। ओके, ढूंढने कैसे हैं? हमें ढूंढने हैं कीवर्ड्स। ओके, कि जो वर्ड्स क्वेश्चन में हमें गिवन है, राइट, उन वर्ड्स को हमने कहाँ पर लोकेट करना है, हमें उन वर्ड्स को इस पैसेज में लोकेट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लोकेट करना हमारे आंसर्स को कीवर्ड्स को ध्यान में रखते हुए। पढ़े पैसेज को ध्यान से। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Now let's read the passage carefully. Third step, Guru Gobind Singh, the last of ten Sikh Gurus, was a great son of India. Now this sentence gives the answer of the very first question. देखिए, Guru Gobind Singh, the last of ten Sikh Gurus, was a great son of India. Question क्या था आपका पहला? Who was Guru Gobind Singh? तो हमें वेरी फर्स्ट सेंटेंस में इसका आंसर इजीली मिल रहा है। आप ऐसा का ऐसा ये मेंशन कर सकते हैं। आप चाहें तो हल्का सा इसको जो है मार्क लगा के भी आप रख सकते हैं। ऐसे हल्का सा आप यहाँ पे निशान लगा लीजिए जैसे मैंने लगाया है। अब देखिए नेक्स्ट जो है हमारा question, what are the rare contribution of Guru Gobind Singh to India. अब हमें इस क्वेश्चन पर कॉन्सेंट्रेट करना है, राइट। तो रेयर कॉन्ट्रीब्यूशन जो है हमारा यहाँ पर कीवर्ड है। अब हम ढूंढते हैं, चलिए पैसेज में। He led India to sublime heights of glory. He brought about moral resurgence and created order out of disorderly social condition. अब ये जो है बिल्कुल आपको एग्जैक्टली मिल रहा है कि रेयर कंट्रीब्यूशन क्या है गुरु गोविंद सिंह का। तो यहाँ पर भी आप हल्का सा स्लाइड सा मार्क लगा सकते हो बिल्कुल इस तरह से, और डिसऑर्डरली सोशल कंडीशन, ओके, यहाँ तक। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमें मिल गया और इसी तरह से हमें यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन का आंसर भी मिल गया। ओके, तो ये दो क्वेश्चन के आंसर्स हमारे हमें मिल गए हैं, राइट। अब हम चलते हैं थर्ड क्वेश्चन के लिए। थर्ड क्वेश्चन हमारा कहता है कि why does the author call him a multifaceted personality. तो ऑथर ने उन्हें मल्टीफेसेटेड पर्सनैलिटी क्यों कहा? चलिए इसका आंसर ढूंढते हैं। He was a multifaceted personality. He was a poet, soldier, statesman, leader and a true socialist all in one. तो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड हमें गिवन है कि यहाँ से हमारे थर्ड क्वेश्चन का आंसर मिल रहा है कि मल्टीफेसेटेड पर्सनैलिटी क्यों कहा है। He was a multifaceted personality. यहाँ से देखिए ही वॉज अ पोएट, क्योंकि वो एक पोएट भी थे, एक सोल्जर थे, स्टेट्समैन थे, लीडर थे और एक true socialist all in one. Okay, multifaceted वही होते हैं वैसे भी कि जो बहुत सारी जिनके अंदर क्वालिटीज हों। तो ये हो गया आपके थर्ड क्वेश्चन का आंसर। ओके, आपको समझ में आ रहा है मेरे ख्याल से। अब इसके बाद हम आगे चलते हैं। ये अब पहले वाली चीजें पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, हम बस आगे बढ़ेंगे। हम देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको याद होगी वो टिप जो मैंने आपको दी थी कि आंसर्स जो हैं वो क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में होते हैं। ओके, मींस फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर पहले मिल जाएगा, सेकंड क्वेश्चन का आंसर फिर मिलेगा, थर्ड क्वेश्चन का आंसर और फोर्थ क्वेश्चन का आंसर इस तरह से एक सीक्वेंस में क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको मिलते जाएंगे और आपको इस पैसेज में मिल भी रहे हैं। और ये आपका मार्च 2020 का पेपर है जो हम इस समय सॉल्व कर रहे हैं 10th क्लास के लिए। नाउ फोर्थ क्वेश्चन पढ़ते हैं, practical socialist. Okay, practical socialist क्यों कहा उन्हें, तो ये भी ढूंढते हैं चलिए पेपर में। He put life into the dying social order by giving it a wholly new outlook. He was a practical socialist who founded a social order based on fraternity, equality and love. तो क्योंकि उन्होंने कैसा सोशल ऑर्डर एस्टैब्लिश किया जो फ्रेटर्निटी, इक्वालिटी और लव पर बेस्ड था, ओके, इसलिए उन्हें क्या कहा है, प्रैक्टिकल सोशलिस्ट। अब देखिए बिल्कुल जहां पर कीवर्ड है वहीं पर ही हमारा आंसर छुपा हुआ है और ये हो जाता है आपका फोर्थ क्वेश्चन का आंसर। ओके, अब हम चलते हैं और लास्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। तो इस तरह से what qualities of Guru Gobind Singh inspired the most downtrodden people to look forward to an optimistic future. Keywords आपने देख लिए हैं, downtrodden people look forward to optimistic future. इन्हीं वर्ड्स को हम लोकेट करेंगे अपने पैसेज में, ढूंढेंगे अपने पैसेज में कि वर्ड्स कहाँ पर हैं। और ये देखिए, in him were combined the spiritual vision, unmatched organising capacity and a gift of politic, uh, politic intuition and insight. Such a rare combination of qualities. अब देखिए ये थी वो qualities, such a rare combination of qualities, यानी कि ये क्वालिटीज इससे पहले जो दी गई हैं ये क्वालिटीज हैं, और इसलिए जो है, uh, would inspire the most downtrodden people to look forward to an optimistic future. तो यहाँ से हमें इजीली मिल जाता है हमारे फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर, और ये यहाँ तक, ओके, ये मैं मार्क कर देती हूँ और ये हो गया आपका फिफ्थ क्वेश्चन। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि किस तरह से क्रोनोलॉजिकली हमने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ सभी क्वेश्चंस के आंसर को, आंसर्स को इजीली लोकेट कर लिया है अपने इस गिवन पैसेज में। आप अपने आप भी इसको करके देखिएगा, जो tips और tricks मैंने बताई हैं उनको अप्लाई करके देखिएगा, उस स्ट्रैटेजी को अपना के देखिएगा जो हमने अभी, अ, डिस्कस की है। तो I hope कि आपको ये 10th क्लास का जो, अ, पैटर्न है ये समझ में आया होगा, अ, अनसीन passages के हिसाब से। अब हम चलते हैं 12th क्लास के लिए करते हैं। 12th क्लास के लिए देखिए मार्च 2020 का ही मैंने यहाँ पर सेट ए का पेपर लिया है जो इसी साल, अ, पूछा गया था मार्च 2020 में ही। और देखिए ये इस तरह से होता है आपका paper, अ, सेक्शन ए Reading Skills, और मैक्सिमम मार्क्स, मार्क्स यहाँ पर वैसे 9 लिखे हुए हैं, लेकिन इन, अ, 9 मार्क्स को स्प्लिट कर देते हैं दो क्वेश्चंस में। ओके, ये जो हमारा फर्स्ट अनसीन पैसेज पर बेस्ड क्वेश्चन रहता है जिसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं, ये दरअसल आता है हमारा 4 मार्क्स का, और 5 मार्क्स की हमारी रहती है नोट मेकिंग, जो हम एक और वीडियो में अलग से डिस्कस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे 9 मार्क्स का रीडिंग स्किल, अ, का कंप्लीट होता है, लेकिन 4 मार्क्स का ही अनसीन पैसेज पूछा जाता है। आप पढ़िए क्वेश्चन क्या कहता है। Read the passage given below and answer the questions that follow. Passage को पढ़ना है। सबसे पहले पैसेज को कैसे पढ़ना है? जी हाँ, जल्दी से पढ़ना है। तो चलिए देखते हैं कि मेन थीम क्या है, मेन, अ, किस बारे में हमारा पैसेज है।
First sentence पढ़ लेते हैं। About one in five of all the people in the world follow the teachings of the Buddha, okay, who lived about 2600 years ago. He was born in 563 BC. The Buddha is a title not a name. हमें आइडिया मिल गया कि जो हमारा पैसेज है वो बुद्ध के बारे में है। Okay, Gautam Siddharth was brought up in luxury. Next two three sentences हमने देख लिए हैं, उस उनकी लाइफ के बारे में बता रहे हैं। He lived in his father's palace and saw nothing of the outside world until he was a young man. Okay, और इस तरह से ये हमने देख लिया कि सिद्धार्थ या बुद्ध के बारे में ये चैप्टर, ये हमारा पैसेज गिवन है। अब देखिए क्वेश्चंस को देखते हैं। अब यहाँ पर एक बात मैं आपको बताना चाहूंगी कि 12th क्लास के एग्जाम में जो क्वेश्चंस हैं वो मल्टीपल चॉइस टाइप से पूछे जाते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, चार क्वेश्चंस हैं जैसा मैंने आपको बताया था, और चार क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का है और फोर मार्क्स के हिसाब से चार क्वेश्चंस पूछे गए हैं और चारों ही क्वेश्चंस आपके मल्टीपल चॉइस हैं। आपको चार मल्टीपल्स दे रखे हैं और इन चार मल्टीपल आंसर्स में से आपका केवल एक आंसर सही है जो आपने लोकेट करना है, कहाँ से, इस पैसेज में से। ओके, तो चलिए हम ये काम करना शुरू करते हैं। पैसेज को हमने क्विकली पढ़ा, हमें पता चल गया बुद्ध के बारे में ये पैसेज है। अब हम एक बार क्वेश्चंस को रीड कर लेते हैं। क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं तो इन्हें सॉल्व करना और भी इजी है। मैं आपको बता दूं, देखिए कैसे करेंगे। द बुद्धा मीन्स, अब ये हमने देखना है कि बुद्ध का मतलब यहाँ पर पूछा हुआ है हमसे। ओके, तो ये चार ऑप्शन है हमारे पास, Gautam the Buddha, Siddharth the Buddha, Siddharth Gautam the Buddha या द एनलाइटेंड वन। ओके, तो इसका मीनिंग क्या है, बुद्ध का मीनिंग क्या है, ये लोकेट करते हैं अब पैसेज में से। अब हमारा थर्ड स्टेप आ जाता है कि we have to read the passage carefully and we have to locate the answers of these questions. चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है द बुद्धा मीन्स करके। ओके, अब हम वन बाय वन भी इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। ओके, और आप चाहो तो चारों क्वेश्चंस को आप एक बार आप सीधा भी रीड कर सकते हो। ओके, तो चलिए वन बाय वन वाला इसमें ट्रिक फॉलो करते हैं और द बुद्धा का मतलब क्या है ये सबसे पहले ढूंढ लेते हैं। About one in five of all the people in the world follow the teachings of the Buddha who lived about 2600 years ago. He was born in 563 BC. The Buddha is a title, not a name. It means the enlightened one. देखिए मिल गया हमें, और द वन हु नोज, ये दोनों ही आंसर्स हमारे सही हैं। लेकिन अब हमें ये देखना है कि हमारे पास जो मल्टीपल आंसर्स दिए हुए हैं इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। ओके, मल्टीपल जो ये चॉइस है हमारे पास, इनमें से कौन सी चॉइस हमारी सही है। First is Gautam the Buddha, second is Siddharth the Buddha, third is Siddharth Gautam the Buddha and fourth is the enlightened one. तो हमारे पास पैसेज में यहाँ पर दिया हुआ है दी एनलाइटेंड वन और द वन हु नोज। अब हमें मल्टीपल चॉइस के हिसाब से इसको मैच करके देखना है। तो बुद्ध जो है उसका मतलब क्या हो गया हमारा दी एनलाइटेंड वन, तो हमारा यहाँ पर ऑप्शन डी ठीक है। अब मैं जो है एक एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बता दूं कि आपने इन आंसर्स को पेपर में लिखना कैसे है। आप सबसे पहले लिखेंगे सेक्शन ए और फिर आप लिख देंगे आपका Reading Skills. ओके, फिर आप लिखेंगे question number one, question number one. Okay, फिर आप लिखेंगे ये जिस तरह से वन यहाँ पर लिखा हुआ है, ओके, रोमन में लिखा हुआ है, इस तरह से वन लिखेंगे। और चाहो तो क्वेश्चन को नोट कर सकते हो, आपके पास टाइम है तो। अगर टाइम नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सीधा ऑप्शन जो है आपका करेक्ट, ये डी, इस डी को भी लिखेंगे और साथ में ये जो आपका करेक्ट आंसर है इसको भी लिखेंगे। ओके, तो ये दोनों ही चीज़ें आपने कंप्लीट जो आपका आंसर है, कंप्लीट जो आपका ऑप्शन है, इसको मेंशन करना है, क्योंकि पेपर में अगर अच्छे से आपने प्रेजेंट कर रखा होता है, पेपर बहुत ही अच्छा सा अटेम्प्ट कर रखा होता है, तो नेचुरल सी बात है एग्जामिनर के ऊपर बहुत ही अच्छा सा इंप्रेशन पड़ता है। और क्योंकि ये आपके, अ, हम कह सकते हैं कि पेपर का फर्स्ट क्वेश्चन है, तो फर्स्ट क्वेश्चन में अच्छा इंप्रेशन पड़ना बहुत ज़रूरी है अच्छे मार्क्स स्कोर करने के लिए। तो इस तरह से हमने देख लिया कि हमारे फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमें मिल गया। अब हम एक बार सेकंड क्वेश्चन को रीड करके देखते हैं। The real name of Buddha was, okay, Siddhartha, Gautam, Shakya या द एनलाइटेंड वन। चलिए देखते हैं कि रियल नेम जो है बुद्ध का वो क्या था। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था, हम इससे आगे चलेंगे। ओके, जो हमारे केवल काम की इंफॉर्मेशन है हम बस उसे ही ध्यान, उस पर ही ध्यान देंगे, हम अननेसेसरी इंफॉर्मेशन के ऊपर कोई ध्यान नहीं देंगे। अभी हमारे माइंड में सिर्फ क्या चलना चाहिए, हमारे सेकंड क्वेश्चन का आंसर कहाँ पर है ये चलना चाहिए। तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर देखिए आप कहाँ पर है, the real name of Buddha. The Buddha's real name was Siddhartha. तो मिल गया आपको, अ, बुद्ध का जो रियल नेम था वो क्या था, सिद्धार्थ। तो यहाँ पर ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया सिद्धार्थ। ओके, बहुत इजी है, इजीली आपने इसको, अ, सर्च आउट कर लिया है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ते हैं, हु वाज चन्ना। तो हु वाज चन्ना ये देखते हैं आप, अ, Prince Siddharth charioteer, uh, the chief of Gautam clan या a Shakya king in northern India या a cook in king's palace. Okay, तो इन चार ऑप्शंस में से एक हमें मिलेगा। चन्ना जो है ये कौन थे, तो लेट्स फाइंड आउट। तो यहाँ तक हमने पढ़ लिया था कि, uh, his real name was Siddharth. He was the son of a Shakya king in northern India. ये तो हमने बताया अब सिद्धार्थ के बारे में चल रही है बात, हमें ढूंढना है चन्ना कौन है। He and his family were all Hindus and belong to Gautam clan. Okay, Gautam Siddharth was brought up in luxury. आपका कीवर्ड क्या है? आपका कीवर्ड है चन्ना। चन्ना को ही ध्यान रखेंगे बस इस समय। He lived in his father's palace and saw nothing of the outside world until he was a young man. Then one day, accompanied by his charioteer, Channa, मिल गया आपको? ओके, तो चन्ना कौन थे? गौतम बुद्ध के चैरिटियर थे। ये देखिए यहाँ पर ये वर्ड है चैरिटियर। ओके, तो हमारा जो ऑप्शन है इसमें भी हमने चैरिटियर पढ़ा है। Who was Channa? Prince Siddharth charioteer. कितना इजीली आपने लोकेट कर लिया। देखिए अगर आप कीवर्ड्स को ध्यान कर लेते हो, कीवर्ड्स का जैसे मैंने आपको बताया चन्ना का ध्यान कर लीजिए। अब चन्ना आपने ढूंढना है कि पेपर में कहाँ पर है। पूरा सेंटेंस आपने पढ़ा, मिल जाएगा आपको इजीली कि प्रिंस सिद्धार्थ के चैरिटियर थे चन्ना। अब आप चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे आ जाइए। Prince Siddharth knew nothing of, okay, blank फिर दे रखा है, ब्लैंक को हमने भरना है until he was a young man. Okay, अब आप ये देखिए कि जो ये जो ब्लैंक है आपका, ओके, इसके अंदर क्या क्या ऑप्शंस आ सकते हैं। Luxuries and joys of life, the life outside his father's palace, the life inside his father's palace, anything inside and outside the palace. अब ये हमने जस्ट अभी अभी पढ़ा है, ओके। हम जब चन्ना के लिए ढूंढ रहे थे तो हमने देखा कि he lived in his father's palace and saw nothing of the outside world until he was a young man. तो उनको बाहर का जो संसार था उसके बारे में कुछ भी नहीं पता था। तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा और इसमें आउटसाइड जो है लाइफ उसके बारे में दिया हुआ है, the life outside his father's palace. तो आपका जो ऑप्शन बी है ये आपका करेक्ट आंसर है। और इस तरह से आप ये देखिए हमने इन चारों क्वेश्चंस के आंसर्स जो हैं वो बहुत ही इजीली अपने पैसेज में लोकेट किए। सिर्फ क्या किया हमने, हमने सिर्फ कीवर्ड्स को ध्यान किया, ओके, हमने सिर्फ कीवर्ड्स को ध्यान किया और कीवर्ड्स को हमने अपने पैसेज में लोकेट कर लिया और ठीक इसी के हिसाब से हमने अपने आंसर्स को, सभी आंसर्स को फाइंड आउट कर लिया। तो I hope कि आपको ये जो वीडियो है ये समझ में आई होगी, आज का जो लेसन है ये समझ में आया होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये reading comprehension of unseen passages, क्योंकि हर क्लास में और यहाँ तक कि मैंने आपको बताया कि सबसे बड़ा जो हमारे देश का एग्जाम है यूपीएससी, जी हाँ यूपीएससी में भी जो है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उनके एप्टीट्यूड वाले टेस्ट में पूछते हैं और सभी क्लासेस के लिए बेनिफिशियल टॉपिक है। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो, सभी स्ट्रैटेजीज, टिप्स और tricks आपको समझ में आ गई हो, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।